आखिर क्यों बरसा Haris Rauf पर पूरा पाकिस्तान? क्यों Haris Rauf के सभी फैंस हैं नाराज? क्योंकि पैसे के लिए छोड़ दिया था Haris Rauf ने टीम का साथ। हाल फिलहाल में Haris Rauf दोबारा एक बार फिर खबरों का पार्ट बन चुके हैं, क्योंकि कंट्रीब्यूशंस की बात करें तो कंट्रीब्यूशन कुछ नहीं है हाल फिलहाल में Haris Rauf का पाकिस्तान टीम के लिए। ओडीआई वर्ल्ड कप बहुत खराब था, ऑस्ट्रेलिया सीरीज खेलने ही नहीं गए थे, ये कह दिया था कि व्हाइट बॉल cricket में फोकस कर रहे हैं और फिर न्यूजीलैंड सीरीज में उनका फोकस दिख गया था जो कि बहुत ज्यादा हिला हुआ था, जिस हिसाब से Haris Rauf की न्यूजीलैंड सीरीज में न्यूजीलैंड के बल्लेबाजों ने पिटाई करी थी।
अगर बात करें तो ऑस्ट्रेलिया और पाकिस्तान के बीच में जब तीन मैचों की टेस्ट सीरीज भी हुई थी, वहां पे पाकिस्तान की टीम को बहुत शर्मनाक हार सहनी पड़ी थी।
बिल्कुल।
एक टेस्ट का मुकाबला भी जीत नहीं पाई थी ऑस्ट्रेलिया की टीम ने, तीन जीरो से यानी वाइट वॉश कर दिया था पाकिस्तान की टीम को। और वहां पे उसके बाद भी उस हार का जिम्मेदार भी Haris Rauf को ठहराया गया था, क्योंकि Haris Rauf उस सीरीज में मौजूद नहीं थे और हर कोई कह रहा था कि वहां पर Haris Rauf की ज़रूरत थी टीम को और वहां पर वो खेल नहीं रहे थे, उल्टा खेलते हुए नजर आए। वो वहाँ पे लीग्स खेल रहे थे, उस टाइम पे बीपीएल चल रहा था, वहां पे वो खेलते हुए नजर आ रहे थे, लेकिन जहाँ टीम को जरूरत थी अपनी कंट्री के लिए नहीं खेल रहे थे। पैसों की हवाला यहाँ पे उन्होंने दी थी कि उसकी जरूरत है और वहाँ पे ऑब्वियसली लीग से पैसे ज़्यादा मिलते हैं तो वहाँ पर अवेलेबल हो रखे थे, लेकिन टीम को वहाँ हार मिल रही थी और टीम के साथ खेलने के लिए उन्होंने साफ मना कर दिया कि मेरा पूरा फोकस व्हाइट बॉल cricket पे है और टेस्ट के लिए वहाँ पे अवेलेबल नहीं थे।
बिल्कुल। बिल्कुल, बिग बैश लीग यानी कि एक लीग को प्रायोरिटाइज करा Haris Rauf ने ओवर पाकिस्तान, यानी कि अपने देश को वहां पे प्रायोरिटी नहीं दी Haris Rauf ने। और ये बात सामने कैसे आई, दरअसल west indies और ऑस्ट्रेलिया की चल रही थी टेस्ट सीरीज, जहां पे एक टेस्ट मुकाबला west indies हार चुकी थी, लेकिन फिर सीरीज ट्राई करी, टाई करी west indies ने, दूसरा मुकाबला जीता और ऐसे में एक खिलाड़ी का नाम सामने आया जिसका नाम है Shamar Joseph, जिन्होंने अपने डेब्यू में सात क्रूशियल विकेट चटकाए, दूसरे मैच में कमाल की वहां पे बॉलिंग करी। और ऐसे में अगर आपको बताएं, Shamar Joseph ने 2023 में एक सिक्योरिटी गार्ड की नौकरी छोड़ी और फिर 2024 में अपना कमबैक करा, और ना सिर्फ अपना कमबैक करा बल्कि west indies का भी कमबैक वहां पे Shamar Joseph ने करवाया। गाबा में वो जो जीत दिलवाई west indies की टीम को, वो हिस्टोरिक जीत थी। ऐसे में जहां एक एग्जाम्पल सेट कर रहे थे Shamar Joseph, वहां पे पाकिस्तानी फैंस ट्रोल करने लग गए Haris Rauf को कि आपको कुछ सीखना चाहिए। एक ये यंगस्टर है जिन्होंने सिक्योरिटी गार्ड की नौकरी छोड़कर अपनी देश का कमबैक करवाया, और वहां पर एक Haris Rauf है जो कि अपनी टीम को, अपने देश को प्रायोरिटी नहीं देते बल्कि लीग खेलने चले जाते हैं जब टीम को होती है उनकी जरूरत।
बिल्कुल, Shamar Joseph इस समय बहुत ज़्यादा चर्चाओं में है, जिस तरह का प्रदर्शन उन्होंने दिखाया, एक युवा खिलाड़ी थे, अपना डेब्यू कर रहे थे, पहला मुकाबला west indies हारी भी थी, वहां पर ही फाइव विकेट हॉल लेकर गए। उसके बाद जब मुकाबला जीती तो वहां पे मेन हाथ Shamar Joseph का था, जहां पर पहली इनिंग में वहां पे जो लेकर अगर बात करें दूसरी इनिंग में वहां पर उन्होंने सात विकेट चटकाई, player of the match, player of the series का अवार्ड भी उन्हें मिला था, बहुत चर्चाओं में रहे। और उन्होंने ये चीज़ लाइन कहीं ना कहीं कही भी थी Shamar Joseph ने कि मेरे लिए टी ट्वेंटी लीग से ऊपर टेस्ट cricket हमेशा रहने वाला है।
जब टीम को ज़रूरत होगी टेस्ट cricket में मैं हमेशा अवेलेबल रहूँगा, मैं किसी भी सिचुएशन में क्यों ना हूँ। Shamar Joseph इंजर्ड थे, अपना उनका टो जो था वो टूट चुका था, लेकिन उसके बावजूद इंजेक्शन लगाकर वहाँ पे जो है अवेलेबल रहे कहीं ना कहीं और अपनी टीम को मैच वहाँ पे जितवाया। लेकिन दूसरी तरफ Haris Rauf थे, जहाँ पर यहाँ पे कभी फिटनेस की बात करते कि मैं फिट नहीं हूँ, लेकिन उसके बावजूद यहाँ पे चले जाते हैं लीग्स खेलने के लिए, बिग बैश लीग खेल रहे थे, लेकिन वह टीम की हालात खराब थी, काफ़ी समय से चल रही थी।
बिल्कुल।
ये बात जानते हैं Haris Rauf की उनकी टीम मुकाबला नहीं जीत रही है, लेकिन अपने नेशनल टीम के लिए अवेलेबल ना रहकर यहाँ पे वो लीग्स खेलने में ज़्यादा यहाँ पे बिजी थे।
बिल्कुल Haris Rauf ने ये बोला था कि मैं टेस्ट इसलिए नहीं खेलना चाहता क्योंकि टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप आ रहा है, मुझे व्हाइट बॉल cricket पर करना है फोकस। लेकिन फिर जब न्यूजीलैंड सीरीज हुई तो Haris Rauf भी हो गए एक्सपोज, क्योंकि घटिया परफॉर्मेंस Haris Rauf ने करा, जबकि सीनियर मोस्ट पेसर थे वहां पे शाहीन शाह अफरीदी कप्तान थे, ना ही कप्तान कुछ कर पाया और ना ही Haris Rauf. और जब भी देश की बात बात आती है, मान्य मेरा मानना यह है कि जब भी देश की बात आती है तो आपको फॉर्मेट नहीं देखना चाहिए, कोई लीग नहीं देखनी चाहिए और पैसे तो बिल्कुल भी नहीं देखने चाहिए, सिर्फ और सिर्फ देखना चाहिए तो टीम आपसे क्या चाहती है और कैसे आप अपने देश के लिए, अपनी टीम के लिए कंट्रीब्यूट कर सकते हैं, जो कि Haris Rauf करने में असफल हुए हैं।
बिल्कुल, जहाँ पे ये टी ट्वेंटी का हवाला दे रहे थे कि मुझे टी ट्वेंटी में फोकस करना है, न्यूजीलैंड के खिलाफ टी ट्वेंटी प्रदर्शन दिखा भी नहीं पाए और उल्टा आखिरी मुकाबले से इनको ड्रॉप ही करना पड़ा, तब जाकर Pakistan की टीम एटलीस्ट एक मुकाबला भी जीत पाई, वरना शायद वो भी मुकाबला हार जाती। और इसके बाद भी यही चर्चा हुई थी कि Haris Rauf ड्रॉप हुए तब जाके Pakistan की टीम मुकाबला जीत पाई है, वरना शायद अगर वो होते तो हम आखिरी मुकाबला भी शायद ना जीतते, हम पाँच की सीरीज होती फाइव जीरो से शायद हार जाते।
बिल्कुल
लेकिन वहाँ पे क्योंकि Haris Rauf का कंट्रीब्यूशन पूरी सीरीज में नहीं था, जबकि वो यहाँ पे जब व्हाइट बॉल cricket खेल रहे थे और जब पूरी टीम टेस्ट का टेस्ट सीरीज खेल रही थी, उसके बावजूद वो प्रदर्शन नहीं दिखा पाए, जिसके बाद वो तब भी ट्रोल काफ़ी हुए थे। और इसके बाद जब मोहम्मद हफीज़ ने भी जो बात कही कहीं ना कहीं करी थी यहाँ पे कि जो सारे खिलाड़ी हैं वो यहाँ पे एनओसीज मांग रहे हैं लीग खेलने के, लेकिन नेशनल टीम पर उनका फोकस ज़्यादा नहीं है। और यहाँ पे Haris Rauf लगता है उनमें से कहीं ना कहीं एक ही है जो कि हमें साफ नजर आ रहा है।
बिल्कुल बिल्कुल, बाकी आप अपना ओपिनियन इस बारे में बता सकते हैं कमेंट सेक्शन में। तब तक के लिए देखते रहिए Toofan sports, like share subscribe Toofan sports.